फरवरी 2016 में भारत सरकार ने निर्भया फंड के अंतर्गत 112 सेवा शुरू किया था, जिसमें फोन से एक ही नंबर 112 पर एम्बुलेंस, महिला सुरक्षा और अग्निशमन की सुविधा के लिए संपर्क किया जा सकता था एक ही नंबर से। उस समय देश की लगभग 16 राज्यों ने इस योजना को अपने अपने राज्यों में शुरू किया। बाद में अप्रैल 2016 में ही चार अन्य राज्यों ने भी इस योजना को अपने अपने राज्यों में शुरू कर दिया और उसके बाद फिर अन्य राज्यों ने भी धीरे-धीरे इस योजना को अपने अपने राज्यों में लागू किया। इस योजना के लिए पैसे केंद्र सरकार दे रही थी निर्भया फंड से, लेकिन इसके बावजूद Bihar सरकार को यह योजना शुरू करने में, Bihar में इस योजना को शुरू करने में तीन साल से भी अधिक ज्यादा समय लग गया। जब जुलाई 2022 में Bihar सरकार ने Bihar में ये यह योजना शुरू भी किया तो सिर्फ शहरों तक सीमित रखा। Bihar यह सेवा शुरू करने वाला हिंदुस्तान का आखिरी राज्य था। अब जाकर नवंबर 2023 में नीतीश सरकार ने इस 112 नंबर की सुविधा प्राप्त करने की योजना को ग्रामीण स्तर तक भी फैलाया है या उसे फैलाने का फैसला लिया है। क्या यही है नीतीश मॉडल? इस तरह की जरूरी सेवा को सबसे आखिरी में लागू करने वाला नीतीश मॉडल या Bihar मॉडल? 112 सेवा का जन्म साल 1976 में यूरोपियन कॉन्फ्रेंस के एक सुझाव पर शुरू हुआ था। साल 1999 से इस सेवा को पूरे नियमित रूप से लागू करने का प्रयास किया गया और आज सिर्फ यूरोप में ही नहीं बल्कि अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के लगभग 99 देशों में यह सेवा काम करती है। कई देशों में तो अगर आपके फोन में कोई भी सिम नहीं है तब भी ये सेवा काम करेगी और कई देशों में अगर आपका फोन लॉक है तब भी ये सेवा काम करेगी, यानी कि 112 नंबर की सेवा, 112 नंबर पे आप फोन कर सकते हैं अगर आपका फोन लॉक है तब भी। जैसे कि भारत में पहले से ही आप पुलिस को फोन कर सकते थे तब भी जब आपका फोन बंद है या लॉक है। फिलहाल आपका फोन बंद नहीं है, इसलिए हमारे News Hunters को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और अपने फीडबैक को भी दीजिए हमें। नमस्कार।